नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जियो फोन में गूगल मैप का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखना और ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बने घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपने अपने फ़ोन में जियो ऐप स्टोर को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम अपने जियो ऐप स्टोर को ओपन कर लेते हैं। और जब आपका जियो ऐप स्टोर ओपन हो जाए तो आपको यहाँ पर ढूंढना है गूगल मैप, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। कुछ इस तरह से आपको लोगो यहाँ पर दिखाई देगा। और जब आपको जियो फोन में आपके गूगल मैप मिल जाए तो इस पर लाकर आपको बीच वाले बटन को दबा देना है। बटन को दबाने के बाद आपने दोबारा उसी बटन को दबाकर इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। जब आप दोबारा बीच वाले बटन को दबाएंगे तो ऑटोमेटिक आपके फ़ोन में Jio map start sorry install हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में गूगल मैप इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको इसे बीच वाले बटन दबाकर इस ऐप को खोल लेना है। जब आप इस ऐप को खोलेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होने लगेगा। इसमें सबसे बड़ा काम क्या होता है जियो मैप में कि हमको रास्ता ढूंढ ढूंढना होता है कि हमें कहाँ से कहाँ तक जाना है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर पाँचवें नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा डायरेक्शन, जो कि आपको बताएगा कि आपको कहाँ से कहाँ तक जाना है, आपको पूरा रास्ता बताएगा। तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सबसे पहले बोलना है आप जहाँ पर हैं, जैसे मैं हूँ गौरीगंज में, तो मैं इस पर बीच वाले बटन को आपको दबाए रखना है ताकि इसमें स्पीकर ऑन हो जाए और फिर आपको जहाँ पर आप हैं आपकी लोकेशन को बोल देना है। तो मैं इसमें बोल देता हूँ। तो बोलने के बाद आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा और यहाँ पर आपको अपनी सिटी को चुन लेना है। इसके बाद आपको फिर से वही इंटरफेस आपको दोबारा उसी तरह दिखाई देगा, पर इसमें आपको बोलना है आपको जहाँ पर जाना है। जैसे मुझे जाना है गौरीगंज से सुल्तानपुर, तो हमें इस बार बोलना है सुल्तानपुर, यानी कि जहाँ पर हमें जाना है, जहाँ पर हम हैं उसे पहली बार में बोलना है और जहाँ पर हमें जाना है उसे दूसरी बार में बोलना है। तो हमें जाना है सुल्तानपुर, तो हम बोल देते हैं इसमें सुल्तानपुर। तो देख सकते हैं सुल्तानपुर यहाँ पर लिख कर आ चुका है। हमें सबसे पहले नंबर वाले सुल्तानपुर पर क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से कुछ देर लोडिंग होगा और लोडिंग होने के बाद आपके सामने चार पांच ऑप्शंस आ जाएंगे। इसमें आपको ड्राइव पर ही क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ, आ गया है। आपको वहाँ का रास्ता दिखाई दे रहा है, पर अभी हमें इसे जूम करना है। तो जूम करने के लिए आपको ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा और जिस बटन से आप पीछे जाते हैं उस पर आपको क्लिक करते रहना है। जब चार पांच बार आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होने लगेगा। इसके बाद जब आप इसमें चार चार पांच बार क्लिक कर लेंगे तो जूम करने के लिए आप जब उसी बटन को आप दोबारा प्रेस करेंगे तो देख सकते हैं कि ये जूम हो रहा है। आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप यानी कि आपको एक एक गली बताई जाएगी कि यहाँ पर कितनी दूर आप पहुँचे हैं और यहाँ से सुल्तानपुर यानी कि कोई भी प्रदेश कितनी दूर है। तो आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और ऐसे ही और वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक बार जाकर ज़रूर देखना। तो, तो मैं मिलूंगा आपसे इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.